एक सवाल सारे ही ब्लड शुगर के मरीजों के मन में उठता है और उनका जी भी ललचाता है कि क्या शुगर के मरीज आम खा सकते हैं या नहीं, और अगर खा सकते हैं तो कितना खा सकते हैं। इसके लिए पहले हमें समझना होगा कि आम की कंपोजिशन क्या है, तभी हम जान पाएंगे कि आम के अंदर कितनी मिठास है और कौन-कौन से दूसरे अवयव आम के अंदर पाए जाते हैं। फिर हम फैसला करेंगे कि शुगर के मरीजों के लिए आम फायदेमंद है या इसके कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। तो बने रहे मेरे साथ आखिर तक इस वीडियो में इस सवाल का जवाब जानने के लिए कि क्या शुगर के मरीज आम खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, और जब आपका परिवार आम खा रहा है तो उस समय बिना संकोच आप फैसला ले पाए। आम के अंदर लगभग चौरासी परसेंट पानी होता है, पंद्रह परसेंट कार्बोहाइड्रेट यानी मिठास होती है और करीब एक परसेंट प्रोटीन होता है। एक करीब डेढ़ सौ ग्राम के आम में लगभग बीस ग्राम शुगर या ग्लूकोज पाया जाता है। इसके अलावा आम के अंदर vitamin A, vitamin C, magnesium और पोटेशियम की भी काफी अच्छी मात्रा पाई जाती है। अब परेशानी की बात यह है कि अगर एक आम के अंदर करीब बीस ग्राम शुगर या ग्लूकोज होता है तो फिर सवाल और गहरा हो जाता है कि मधुमेह के रोगी आम खाएं या ना खाएं। एक ही आम धारणा बनी हुई है कि कोई भी मीठा फल खाना शुगर के मरीजों के लिए ठीक नहीं होता है, लेकिन ये पूरी सच्चाई नहीं है। ये इस बात पर निर्भर करता है कि उस फल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड कितना है, तभी हम ये समझ पाएंगे कि आम के फल को शुगर के मरीज खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड किस बला का नाम है। देखिए, आपको इसको बड़े ध्यान से समझना पड़ेगा, तभी आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। अगर आपने जान लिया तो आप किसी भी फल के बारे में फैसला आसानी से ले सकते हैं। अगर किसी फल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स या ग्लाइसेमिक लोड ज्यादा होता है तो वो फल शुगर के मरीजों के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि अधिक ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फलों को खाने से ब्लड शुगर के मरीजों का शुगर लेवल बहुत तेजी से बढ़ता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, फलों को इंडेक्स दिया गया है उनके ब्लड शुगर के एब्जॉर्प्शन के हिसाब से। उसी हिसाब से मान लो किसी फल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स नब्बे है तो इसका मतलब होगा कि उस फल या भोजन के अंदर जितना भी ग्लूकोज है उसका नब्बे परसेंट ग्लूकोज करीब दो घंटे के अंदर आपकी आंतों से एब्जॉर्ब होकर आपके ब्लड सर्कुलेशन यानी खून में मिल जाएगा, जो इस बात को इंडिकेट करता है कि ऐसे फल खाने से शुगर लेवल बहुत तेजी से बढ़ेगा।
तो पहले समझ लेते हैं कि आम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना होता है। आम का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो लगभग 56 यानी कि छप्पन होता है, जो मध्यम कैटेगरी का माना जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि आम खाने से किसी भी शुगर के मरीज का ब्लड शुगर लेवल बहुत तेजी से नहीं बढ़ेगा, यानी जितना भी ग्लूकोज आम के अंदर है उसका केवल छप्पन परसेंट ग्लूकोज ही पहले दो से ढाई घंटे में एब्जॉर्ब होगा, बाकी धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा। तो फिर क्या शुगर के मरीज आम बिना झिझक और जितना चाहे उतना खा सकते हैं? नहीं, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। उसके लिए आपको पहले समझना होगा आम का ग्लाइसेमिक लोड कितना होता है, क्योंकि इन दोनों से ही आप डिसाइड कर पाते हैं कि आप वो फल खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। तभी आपको इस सवाल का सही जवाब भी मिल पाएगा कि शुगर के मरीज आम खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। आम का ग्लाइसेमिक लोड कैसे पता करें? आम का ग्लाइसेमिक लोड निकालने के लिए आम की एक सर्विंग के अंदर जो भी ग्लूकोज या शुगर की मात्रा है उसको आम के ग्लाइसेमिक इंडेक्स से गुना करके सौ से भाग देना होगा। इसके बाद जो भी उत्तर मिलेगा वो आम का ग्लाइसेमिक लोड होगा। एक बात और ध्यान रखने वाली है कि अगर किसी फल का ग्लाइसेमिक लोड 10 से कम या उसके आसपास है तो वो शुगर के मरीजों के लिए किसी हद तक सुरक्षित माने जाते हैं। आम की 150 ग्राम की एक सर्विंग में यानी कि करीब एक कटोरी आम में करीब 20 ग्राम ग्लूकोज होता है। इस हिसाब से आम का ग्लाइसेमिक लोड होगा 56 को मल्टीप्लाई करेंगे 20 से, 56 है ग्लाइसेमिक इंडेक्स और 20 एक सर्विंग के अंदर ग्लूकोज की मात्रा है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हम 100 से डिवाइड कर देंगे, जो भी उत्तर आएगा वो होगा आम का ग्लाइसेमिक लोड। और इस तरीके से जो उत्तर आता है वो होता है 11। ये दस से सिर्फ एक पॉइंट ऊपर है, यानी कि 10 के आसपास है। इसका मतलब ये हुआ कि शुगर के मरीज आम खा तो सकते हैं लेकिन कम और बहुत ही सीमित मात्रा में। अब सवाल ये भी उठता है कि अगर शुगर के मरीज आम खा सकते हैं तो एक दिन में कितना आम खा सकते हैं। ये बात इस पर निर्भर करती है कि आपका शुगर लेवल कितना है और आपकी शुगर कंट्रोल्ड है या अनकंट्रोल्ड है। अगर आपका देखिए शुगर लेवल अनकंट्रोल्ड है, शुगर बहुत ही ज्यादा हाई है, तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर कोई भी मीठा फल नहीं खाना चाहिए, आम भी नहीं खाना चाहिए। लेकिन अगर आपका ब्लड शुगर कंट्रोल्ड है, चाहे वो दवाइयों से ही कंट्रोल्ड है, तो आप एक छोटा आम या लगभग 100 ग्राम आम एक दिन में खा सकते हैं। इसको दो बार में या दो सर्विंग में आधा आधा करके खा लेंगे तो और ज्यादा अच्छा होगा। इससे आपका ब्लड शुगर नहीं बढ़ेगा, कंट्रोल रहेगा। लेकिन इससे ज्यादा आम खाने से आपका शुगर बढ़ सकता है, इसलिए इस बात का पूरा ध्यान रखें और अपनी दवाइयां रेगुलर लेते रहें।
एक बात और ध्यान रखनी है कि जिस दिन आप कोई मीठा फल खाते हैं या मान लो आम खा लेते हैं, चाहे उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम ही क्यों ना हो, ग्लाइसेमिक लोड कम ही क्यों ना हो, उस दिन किसी दूसरे भोजन जिसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है उसकी थोड़ी सी मात्रा या क्वांटिटी को कम कर दे, सो that ये बैलेंस हो जाए। जैसे रोटी, चावल या आलू वगैरह अगर आप भोजन में इस्तेमाल करते हैं तो उसकी मात्रा को उस दिन थोड़ा सा कम कर लें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये जानकारी आपके काम आएगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो that इस तरह के हेल्थ इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको समय पे मिलते रहें। थैंक यू, धन्यवाद।